एलो दोस्तों क्यासे हैं आप सब आई होप होंगे पहुती बढ़ियां मैं इस चैनल का होष्ट आप लोग का दोस्त अंकित आप लोग का इस वीडियो और इस चैनल में स्वागत करता हूँ हिपोपोटमस जिसे भारतिय आमभासा में हिपो या दर्याई घोडे के नाम से जानते हैं यू तो दिखने में या जानवर बेहत खुबसूरत नजर आता है परन्तु बावजुद इसके या बेहत आक्रमक स्याली का जानवर है या अपने इलाके में किसी भी अने जीव या इ सी विचितर जानवर से संबंदित है आज हम आपको हिपो से जुड़े सभी रोचक वा दिल्चस्प तत्य बताने जा रहे हैं जो आपने सायधी पहले कहीं सुने होंगे तो आईए ज्यादा दिर ना करते वे जानते हैं दोस्तो दर्याई घोड़ा असल में घोड़े के पर अलिवार से संबंध रखता है दर्याई घोड़े को पानी का घोड़ा भी कहा जाता है क्योंकि यह अपने जीवन का अधिकांत सिमय पानी में रहकर बिताता है दर्याई घोड़े सुख्वाव से बेहाद आकर्मक किस्मके होते हैं अगर आप इनके पास जाते हैं तो यह य जाता है दोस्तों क्या आप जानते हैं दर्याई घोडे का मुह 5 फिर तक खुल सकता है दर्याई घोडे साकाहरी जीव की स्रेनी में आने वाले जानवर है ये भोजन में घास पतियां वो पेड़ पधे इत्यादी खाते हैं दर्याई घोडे एक दिन में 1500 पॉंड तक घास खा सकते हैं दर्याई घोडे की चमडी के नीचे चर्वी की एक मोटी परत होती है जिससे गुलावी रंग का तरल निकलता रहता है दोस्तो क्या आप जानते हैं दर्याई घोडा हाथी और गेंडे के बाद पृत्वी पर पाए जाने वाला तीसरा सबसे बड़ा इस्थल पर रहने वाला इस्तंधारी जीव है दोस्तो एक स्वस्थ हिपो पचास वश्थ तक जी सकता है दर्याई घोडे की चर्वी दो इंच तक मोटी होती है और यह बेहद सक्त होती है इनकी चर्वी इतनी सक्त होती है कि इस पर किये गए भाले का वार भी कभी काम्याब नहीं हो सकता दोस्तो क्या आप जानते हैं एक स्वस्थ हिपो अकार में 12 फिट लंबा हुआ 5 फिट तक चोड़ा हो सकता है दर्याई घोडे एक समाजिक प्रानी है और यह जुन्ड में रहना पसंद करते हैं इनके एक जुन्ड में 30-40 नर्वमादाय होते हैं दोस्तो क्या आप जानते हैं दर्याई घोडे अफरिका में सबसे ज़्यादा पाये जाते हैं और अफरिका में सबसे खतानाक जानवर इन्हें ही माना जाता है आपको जानकर हैरानी होगी एक दर्याई घोडे का वजन लगभग 4 तन तक हो सकता है दर्याई घोडे भारी भरकम सरीर होने के बावजुद भी तेज दोड़ना जानते हैं और यह अधिक्तम 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रपतार से दोड़ सकते हैं तो दोस्तों आपको दर्याई घोडे से जुड़े रोचक वदिल्चस्म बाते जानकर कैसा लगा? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो जल्दी से जल्दी जाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो का लिंक आप तक पहुँच सके